बिहार विधान परिश्चत की पाच सीटों पर हुए चुनाओं में भाजपा ने दो पर जीत हासिल की है पटना में बीजेपी कारियाले में नव निर्वाचित MLC के स्वागत के लिए कारिक्रम आयो जित किया गया MLC चुनाओं में मिली इस तफलता के बाद बीजेपी बिहार विधान परिश्चत में सबसे बड़ी पाटी बन गई है गया से अवधेश नरायां सेंग और जीवन कुमार जीत कर आए है कारिक्रम में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने सबसे पहले जनता और मद्दाताओं का धन्यवाद अदा किया आज बड़े ही गर्व के साथ भारतिय जनता पाटी बिहार के विधान परिशद में सबसे बड़ी पाटी बनकर उबरी है मैं इसके लिए जनता मत्दाताओं को और दोनों निर्वाचीत हमारे जो मानने सदस आये हैं इनको मैं विसेश तौर पर और गया के मगद के साहवाद के इलाके के तमाम सिक्षक गन तमाम ग्रेजवेट साथियों को विसेश तौर पर धन्दवाद देता हूँ कि उनके मत्द के अधिकार से भारतिय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उबरी है और हम आपको स्वस्त करते हैं अपनी इस जीट से उत्साहिद बीजेपी अध्याक्ष तमराठ चौदरी ने 2024 के लोग सभा चुनाओ और 2025 में बिहार विदान सभा चुनाओ के लिए पड़ा दावा किया भारतिय जनता पार्टी 2024 में भी अपने इतियास से अधिक को दोराने का काम करेगी और 2025 में भी भारतिय जनता पार्टी 23 से अधिक सीतों पर जीत कर बिहार में सरकार बनाने का काम करेगी वही उन्होंने प्रधान मंत्री के नेत्रित उपर भरोसा जताते हुए कहा आने वाले वक्त में बिहार की जनता समझ गई है कि कितने परदान मंत्री को देखना है किचली सरकार बना कर क्या घोटाले बाजों की सरकार बनाना है देखिए एक चीज़ समझ लीजिए बिहार की जनता कुरीत रहिया समस्ती है कि कितने परधान मंत्री को देखना है बगल में मंता दीदी परधान मंत्री की उमिदवार है दिल्ली में केजरिवाज जी परधान मंत्री के उमिदवार है उत्तर परदेश में अकलेश यादव ज तो कितने प्रधानमंत्री को देखना है क्या खिचड़ी की सरकार बनाकर देश में गोटाला की सरकार बनाना भरस्टा चार को आगे बढ़ाना 2004 से लेकर 14 तक देश के लोगों ने देखा कोईला हो टूजी हो जीजा जी हो सब को देखा और उसके पहले 1996 की विश्टिती को आपने देखा कभी ये सरकार गिरा देते कभी वो सरकार गिरा देते कभी ममता दीदी नराज तो कभी है जै ललिता जी नराज तो अब देश में मजबूत सरकार की कलपना जनता ने समझ लिया है इसलिए आपने देखा कि आदने नरेंद्र मोधी जी के नित्रित में लगातार हम विकास कर रहे हैं देश को मजबूत कर रहे हैं और देश आगे बढ़े इसकी चिंता पूरे भारत वर्ष के लोगों को हैं इसलिए ये जो गटबंधन के लोग हैं ये कहीं दिखने वाले समराठ चौधरी ने कहा कि देश की जनता चानती थी कि महागडबंधन सरकार उनके लिए कुछ नहीं करेगी इसलिए वो नरेंद्र मोधी के साथ हैं देश में पियम की कोई वेकेंसी नहीं है आपको मालूम होगी हाल ही में गया सक्षक और गया सनातक तीटो से मलसी हुआ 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 है